शिवसेना में उद्धव गुट और शिंदे गुट के बाद नाम और चुनाव चिन्ह की लड़ाई में चुनाव आयोग ने शिंदे गुट के हक में फैसला सुनाया है, जिसके खिलाफ उद्धव गुट SupremeCourt पहुंच गया। लेकिन SupremeCourt ने सोमवार को उद्धव गुट की शिवसेना के नाम निशान से जुड़ी याचिका पर तत्काल सुनवाई करने से इनकार कर दिया है। उद्धव गुट के वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने तत्काल सुनवाई की मांग की थी, जिस पर कोर्ट ने कहा कि इसकी एक प्रक्रिया होती है, इसके तहत कल फिर से याचिका दाखिल करें। यानी ये तय है कि अभी नाम और निशान पर लड़ाई लंबी खींचेगी। वैसे भी उद्धव गुट ने अपनी याचिका में शिवसेना के संविधान का हवाला देते हुए कहा है कि चुनाव आयोग ने विवाद के निपटारे का आधार पार्टी के 1999 के संविधान को बनाया, जबकि बाला साहब ठाकरे ने 2018 में पार्टी के संविधान में संशोधन कर दिया था, जिसके तहत शिवसेना अध्यक्ष पार्टी में सर्वोच्च होंगे और पार्टी से किसी को निकालने, बैठक करने या पार्टी में किसी को शामिल करने का आखिरी फैसला पार्टी अध्यक्ष का ही होगा। याचिका में कहा गया है कि चुनाव आयोग ने फैसला लेते वक्त नए संविधान को अनदेखा किया है, इसीलिए उद्धव गुट ने SupremeCourt में मामले की सुनवाई पूरी होने तक चुनाव आयोग के आदेश पर रोक लगाने की मांग की है। अब SupremeCourt इस पर किस तरह सुनवाई करता है और क्या नतीजा निकलता है, ये तो बाद में पता चलेगा। फिलहाल इस मामले पर राजनीति और तेज हो गई है। चुनाव आयोग से शिवसेना के नाम और निशान का अधिकार मिलने के बाद अब शिंदे गुट के विधायकों ने सोमवार सुबह विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर से मुलाकात की और विधानसभा के शिवसेना कार्यालय पर भी अपना कब्जा जमा लिया है। यानी शिंदे गुट हर तरह से उद्धव गुट की मुश्किलें बढ़ा रहा है, लेकिन इससे उद्धव गुट के तेवर भी तल्ख हो रहे हैं। इस बात का उदाहरण शिवसेना के मुखपत्र सामना के संपादकीय में मिलता है। इसमें गृह मंत्री Amit Shah को Maharashtra और मराठी लोगों का नंबर एक शत्रु बताया गया है। आपको बता दें कि शिंदे गुट की जीत पर गृह मंत्री Amit Shah ने कहा था कि चुनाव आयोग ने दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया है, लेकिन सामना में कहा गया है कि शिंदे गुट से अधिक खुश भाजपा नजर आ रही है। ये सब Amit Shah की मेहरबानी से ही हुआ है। इससे पहले शिवसेना सांसद संजय राउत ने दावा किया था कि शिवसेना का नाम और चुनाव चिन्ह तीर कमान को खरीदने के लिए 2000 करोड़ रुपए का सौदा हुआ है। अब आरोप प्रत्यारोप का ये दौर बता रहा है कि Maharashtra की सियासत में बड़ा तूफान आने वाला है। db live ki report.